हेलो साथियों, welcome to my channel Abhishek and Vivek classes. चलिए आज हम लोग समझते हैं Nervous System के बारे में। क्या होता है Nervous System, कैसे कैसे काम करता है, क्या क्या होते हैं Brain के पार्ट, जितनी भी चीज़ें हैं सबको समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, Nervous System का मतलब होता है तंत्रिका तंत्र, यानी Nervous System के अंतर्गत वे ऑर्गन्स आते हैं जो सोचने समझने की क्षमता रखते हैं तथा सूचनाओं का आदान प्रदान कर सकते हैं। ऐसे ऑर्गन्स को जिसे ग्रुप में रखा गया उसे बोलते हैं Nervous System. सिस्टम का मतलब क्या होता है, कई सारी चीज़ें मिलकर एक साथ काम करते हैं। तो भैया Nervous System का मेन पार्ट है होता है Brain, और इसी का छोटा भाई क्या है, spinal chord. Brain क्या होता है, spinal chord क्या होता है, सब कुछ समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए Brain का पहले हम देखते हैं वजन कितना होता है। Brain का वजन होता है, देखो महिलाओं में 1350 ग्राम, पुरुषों में लगभग 1450 ग्राम होता है। देखिए ऐसा क्यों होता है, महिलाओं का शरीर पुरुषों की अपेक्षा हल्का होता है। तो भैया शरीर हल्की है तो क्या ऊपर वजन चीज़ दे दोगे आप? अरे शरीर हल्का तो Brain भी वजन का हल्का। तो महिलाओं में 1350 ग्राम, पुरुषों में लगभग 1450 ग्राम होता है। देखिए जो पुरुष का मतलब कि जो Brain होता है ना, Brain हर एक, देखिए हमारे शरीर के जितने भी अंदर के ऑर्गन हैं सब वो किसी न किसी पन्नी के अंदर बंद है, किसी न किसी थैली में बंद है, उसे बोलते हैं मेम्ब्रेन। तो भैया जो Brain होता है जिस थैली के अंदर बंद रहता है, चारों तरफ का जो आवरण है उसे बोलते हैं मेनिनजॉइट। क्या बोलते हैं? मेनिनजॉइट। और भैया शरीर के उसके Brain के ऊपर बाहर की जो हड्डी है जो इसको प्रोटेक्शन देने की लगी, इसे बोलते हैं क्रेनियम। क्या बोलते हैं? आपको कमेंट करके बताना कि क्रेनियम में कितनी हड्डियाँ पाई जाती हैं। Brain जो न्यूरॉन सेल से मिलकर बना होता है, Brain हमारा बना न्यूरॉन सेल से मिलकर, और न्यूरॉन सेल सबसे लंबी सेल होती, सबसे लंबी सेल होती, सबसे छोटी सेल स्पर्म होती, सबसे बड़ी सेल ओवम होती, ओवरऑल में सबसे बड़ी होती है हमारी शुतुरमुर्ग का अंडा, सबसे छोटी होती माइकोप्लाज्मा। ये सब आगे समझेंगे सेल वाले चैप्टर में, है ना। Brain में पाई जाती न्यूरॉन सेल, न्यूरॉन सेल होती 90%, 10% ग्लियल सेल। तो भैया Brain में जो न्यूरॉन सेल है इसमें सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है। सेंट्रोसोम का काम करना होता है सेल डिवीजन का, जैसे कहीं चोट लग गई तो भैया सेंट्रोसोम ही इस चोट को भरेगा, आसपास की सेल डिवीजन होगी तभी तो चोट भर जाएगी धीरे धीरे करके। लेकिन Brain में सेंट्रोसोम है ही नहीं, तो क्या Brain में कहीं चोट लगेगी जल्दी ठीक होगी? Brain की चोट जल्दी इस वजह से नहीं ठीक होती, इसीलिए कहा जाता है Brain में चोट वोट लगना बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि भैया Brain में सेंट्रोसोम ही नहीं तो ठीक कहाँ से होगा। लेकिन 10% ग्लियल सेल की वजह से कभी कभी Brain ट्यूमर हो जाता है। क्या होता है आगे सेल वाले चैप्टर में समझते हैं। Brain के तीन भाग होते हैं, अग्र Brain, मध्य Brain, पश्च Brain, यानी अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क। Fore brain, mid brain, hind brain, fore brain, mid brain, hind brain. सबसे बड़ा होता है हमारा ये पूरा जो इतना दिख रहा है आपको आगे वाला, ये अग्र Brain, बीच वाला मध्य Brain, ये वाला पूरा ये क्या होता है इतना पश्च मस्तिष्क। देखिए Brain के तीन हिस्से, fore brain, mid brain, hind brain, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क, इसके तीन भाग, seribrum, thalemus, hypothalemus. देखिए दोस्त, जब आप पढ़ा कीजिए ना, साथ साथ बोलने की कोशिश किया कीजिए, तब आपको याद हो जाएगा, वरना ऐसे याद नहीं होता जल्दी। Cerebrum, thalamus, hypothalamus, cerebrum, thalamus, hypothalamus. इधर corpora और सेरिब्रल पेंडिकल, इधर आपका seribellum और medualaablungeta, seribellum है और ये seribrum है। क्या क्या काम है समझिए। सबसे पहले seribrum, seribrum हमारे शरीर का सबसे बड़ा भाग होता है, यानी हमारे Brain का सबसे बड़ा भाग है। यह पूरे Brain का लगभग 2/3 भाग अकेले है, माने ये 66% लगभग अकेले होता है। सबसे बड़ा भाग seribrum. इसका काम क्या होता है? याददाश्त को बनाए रखना, इच्छा शक्ति बनाए रखना, बुद्धिमत्ता को बनाए रखना, यानी हम लोगों की सोचने समझने की मेन ताकत किसके पास है Brain में? seribrum के पास है। हमारे शरीर का यूँ सोचिए मेमोरी कार्ड है। क्या है भैया? Memory card. हम लोग घूम टहल रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, कुछ भी सब याद रहता दिमाग में कि नहीं रहता कि हमारी वाली वो है, उससे मिले थे, ये किए थे, वो किए थे, याद है कि नहीं? कौन याद रखवाता है? seribrum. कौन याद रखवाता है? seribrum. उसके बाद आता है thalemus. देखिए बाहर गर्मी ठंडी दर्द हो लग रहा है, कुछ भी बाहरी चीज़ों का आभास कराता है thalemus. बाहरी चीज़ों का आभास कौन कराता है हमें? thalemus कराता है। बाहरी चीज़ें, ठंडी गर्मी, इन सब चीज़ों का एहसास thalemus है ना। और seribrum मेमोरी कार्ड होता है। hypothalemus, देखिए हमारे Brain में 3 ग्रंथियाँ पाई जाती हैं, पिनियल ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, hypothalemus. वो हम ग्रंथि वाले चैप्टर में समझेंगे। बताया क्यों? क्योंकि जो hypothalemus होता है ये पीयूष ग्रंथि के पास पाया जाता है और ये ग्रंथियों से निकलने वाले स्राव को क्या करता है? कंट्रोल करता है। ये टेम्परेचर को भी शरीर के कंट्रोल करता है भैया। जब हमारे शरीर का टेम्परेचर बढ़ जाता है तो ये आदेश देता है पसीना निकाल दो, पसीना निकाल दो, टेम्परेचर क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? तो और ये भूख, प्यास, घृणा, द्वेष भाव, दुनिया भर की चीज़ों का कंट्रोल कौन करता है? hypothalemus. ज़्यादा किसी से ईर्ष्या करेंगे, दिन रात जलते रहेंगे, बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत में डूब जाएंगे, क्या खराब हो जाएगा? hypothalemus खराब हो जाएगा। तो आपको सोचना है क्या करना है। corpora या देखने और सुनने की शक्ति को कंट्रोल करता है। corpora का काम क्या होता है? आंखों से देख रहे हैं, कानों से सुन पा रहे हैं, इन पर कंट्रोल कौन करता है? corpora. किसका भाग है? मध्य मस्तिष्क का भाग है। सेरिब्रल पेंडिकल का काम क्या होता है? यह Brain को spinal chord से जोड़ता है, Brain को spinal chord से जोड़ता है, ठीक। अब spinal chord क्या होता है आगे समझते हैं, एक बार इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग। आगे हम लोग समझते हैं seribrum, seribellum का काम क्या होता है। देखिए Brain का दूसरा सबसे बड़ा भाग होता है, इसे हम लोग लघु मस्तिष्क भी कहते हैं, या बैलेंस बनाने का काम करता है। यह क्या करता है, हम देखो बढ़िया बैलेंस में दो पैरों पर ऐसे घूम टहले हैं, बैलेंस बना हुआ है, कौन बना रहा है भैया? ये seribellum बनाता है बैलेंस। लेकिन जब शराब पी लेते हैं आप तो ये बैलेंस बनाने का काम गड़बड़ा जाता है, क्योंकि seribellum उस समय क्या हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। तो पैर रखेगा यहाँ, जाएगा कहीं लहरे आ जाएगा सीधे, है ना। medualaablungeta का काम क्या होता है? देखिए मस्तिष्क का पिछला भाग होता है, या मेटाबॉलिज्म रिएक्शन को कंट्रोल करता है, मतलब उपापचयी क्रियाएं जैसे खाना खाना, डाइजेशन वगैरह, हार्ट बीट, धड़कना, दिल धड़कना, इन सबको कंट्रोल कौन करता है? meduala ablungeta. अब हम समझते हैं spinal chord के बारे में। देखिए spinal chord क्या होता है, आपके देखिए हाथ पैरों से जितनी नर्व्स हुई, तंत्रिकाएं हैं, ये सब पीछे आती हैं, ये पीछे बैकबोन है, रीढ़ की हड्डी, इस रीढ़ की हड्डी के अंदर अंदर, इस रीढ़ की हड्डी के अंदर अंदर आई रहती Brain तक यहाँ तक कनेक्ट रहती है, इन्हें ही बोलते हैं spinal chord. क्या बोलते हैं? तो भैया मैं रीढ़ की हड्डी से 31 जोड़ी नसें आती, कितनी आती हैं? 31 जोड़ी जो नसें आई रहती Brain से जुड़ी रहती उन्हें बोलते हैं spinal chord. या बैकबोन के अंदर पाया जाता है, नहीं रीढ़ की जो हड्डी होती है उसके बीचों बीच में, ठीक, इसके अंदर पाया जाता है। इसे सेकंड Brain भी कहते हैं। रिफ्लेक्स एक्शन को कंट्रोल करता है। रिफ्लेक्स एक्शन का मतलब क्या होता है? अचानक पलक झपकना, है ना, अचानक से देखना ये, है ना, अचानक से भौचक्के हो जाना, इन सब पर कंट्रोल कौन करता है? spinal chord. इसे बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन।
spinal chord से 31 जोड़ी नर्व्स निकलती है तथा Brain से 12 जोड़ी नर्व्स निकली होती है, ठीक। Nervous system देखिए कितने पार्ट होते हैं। Nervous system के तीन part, central nervous system, peripheral nervous system, autonomous nervous system. Central nervous system सबसे बड़ा पार्ट होता है, इसमें Brain और spinal chord आते हैं, यही तो हम लोग पढ़े थे central nervous system. Peripheral nervous system क्या होता है? Brain से निकली 12 जोड़ी नसें तथा 12 जोड़ी नर्व्स तंत्रिकाएं तथा spinal chord से 31 जोड़ी नर्व्स को मिलाने से क्या बनता है? Peripheral nervous system. Autonomous nervous system क्या होता है भैया? Brain से है ना जो 12 जोड़ी में से कुछ और इसमें 31 जोड़ी में से कुछ को मिलाओ तो क्या बनता है? Autonomous nervous system. इसके बारे में तो डॉक्टर भी आज तक नहीं पता कर पाए। जैसे अचानक से दिल की धड़कन का तेज हो जाना, डर जाना, तुरंत ही अचानक से डर जाना, आंखों का फैल जाना, रोंगटे खड़े हो जाना, ये सब किस में आता है? ऑटोनोमस Nervous System में। तो इसके बारे में डॉक्टर लोग भी कंफ्यूज रहते हैं कि यानी ये चीज़ क्या होती, कुछ कंफर्म नहीं कर पाए कि यानी बता दिया कि इनमें से कुछ और spinal chord में से कुछ। तो ये तीन प्रकार का Nervous System होता है। अब नर्व्स देखिए तीन टाइप की होती हैं। नर्व्स होती है एक मोटर नर्व्स, सेंसरी नर्व्स और मिक्स्ड। मोटर नर्व्स का काम क्या होता है? इंफॉर्मेशन को Brain से ले जाती पूरी बॉडी तक, Brain से पूरी बॉडी तक ले जाती मोटर नर्व्स। सेंसरी नर्व्स क्या करती? पूरी बॉडी से इंफॉर्मेशन को लाती Brain तक। मिक्स्ड नर्व्स दोनों काम करती है, समझ गए कि नहीं? Brain सूचना भेजने के लिए काम यूज करता सोडियम का, किसका? सोडियम का। तो याद हो गया, एक बार शुरू से करते हैं। Brain किस झिल्ली में बंद है? मेनिंजॉइड नाम की झिल्ली से। Brain किस सेल से मिलकर बना है? न्यूरॉन सेल, सबसे लंबी सेल न्यूरॉन सेल होती है। Brain के बाहर मेनिंजॉइड नाम की झिल्ली पाई जाती है, ठीक। Brain के ऊपर कौन सी हड्डी होती है? क्रेनियम नाम की हड्डी होती है, ठीक। Brain के तीन भाग, फोर Brain, मिड Brain और हिंज Brain. मिड Brain के कौन से भाग? दो, corpora और सेरिब्रल पेंडिकल। अग्र मस्तिष्क के कितने भाग? तीन भाग, seribrum, thalemus, hypothalemus. पिछले वाले के seribellum और medualaablungeta. तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको एक बार आप लोग तैयार कर लीजिए। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर कीजिए। Thank you everyone.